अशोकनगर में बड़ी तादाद में सट्टे का कारोबार चल रहा था। शुक्रवार को कोतवाली थाना पुलिस ने सटोरियों को बारह ठिकानों पर दबिश दी, जहां से चौदह सटोरियों को गिरफ्तार किया गया है। सभी जुआरियों के पास से पुलिस ने हजारों रुपए नकदी बरामद की है। तो वहीं अवैध रूप से चल रहे सट्टे का वीडियो भी सामने आया है, जिसमें मंदसौर मिल पर सट्टा लगाने वाले लोग मुंह छिपाकर भागते नजर आ रहे हैं। पुलिस को सूचना मिली थी कि कई स्थानों पर सट्टे का कारोबार चल रहा है। कोतवाली थाना पुलिस ने पुराना बाजार, मंदसौर मिल एवं कृषि उपज मंडी के आसपास सहित अन्य बारह ठिकानों पर दबिश दी। इस दौरान उनके पास से सट्टे के उपकरण और नगद रुपए भी पकड़े गए हैं। अवैध रूप से चल रहे सट्टे का वीडियो भी सामने आया है, जिसमें मंदसौर मिल पर सट्टा लगाने वाले लोग मुंह छिपाकर भागते नजर आ रहे हैं, जबकि पुराने बाजार में कमरे के अंदर काउंटर लगाकर सट्टे का कारोबार चल रहा था। शुक्रवार को कोतवाली थाना पुलिस ने सटोरियों के बारह ठिकानों पर दबिश दी, जहां से चौदह सटोरियों को गिरफ्तार किया गया है। सभी जुआरियों के पास से पुलिस ने बारह हजार आठ सौ सत्तर रुपए नकदी बरामद की है।
कार्रवाई हुई है, क्या कुछ कार्रवाई, कितने लोग पकड़े हुए, कितने का सट्टा पकड़ा हुआ है?
आज श्रीमान पुलिस अधीक्षक महोदय के आदेशानुसार ऐसी मुहिम चलाई गई थी जिसमें जिले में अवैध गतिविधियों पर रोक लगाने के लिए कार्रवाई की गई है। तो आज की कार्रवाई में कुल बारह केस कायम हुए हैं, चौदह केस कुल चौदह केस कायम हुए हैं, जिसमें सत्रह लोग पकड़े गए हैं और चौदह हजार छः सौ पैंतीस रुपये जब्त किए गए हैं। इसके अलावा आबकारी एक्ट के भी तहत दो कार्रवाइयाँ की गई हैं, जिनमें लोगों को गिरफ्तार किया गया है।
जो सट्टे के खिलाफ जो कार्रवाई हुई है, किन किन स्थानों पर सर ये कार्रवाई हुई है?
सर
सट्टे के खिलाफ जो कार्रवाई की गई है पूरे शहर में जहाँ जो चिन्हित स्थान थे, जहाँ की सूचनाएं मिल रही थी, जिसमें पुराना बाजार था, इंदिरा पार्क था, ये अपना मंदसौर मिल, ऐसी जगहों पर सट्टे की कार्रवाई की।
इनमें सर कुछ मुखिया भी गिरफ्तार हुए।
हाँ, हम उनका भी पता कर रहे हैं कि आखिर इनको चलवाता कौन है, इसके पीछे कौन लोग काम करते हैं, उस पर भी विवेचना कर रहे हैं। अभी जो लोग पकड़े गए हैं तो उनके कर्मचारी जैसे लोग हैं, देख रहे हैं, उस पर भी कार्रवाई चल, चल रही है।
सर आगे आगे तो ये मुहिम सट्टे की आगे और भी चलेगी क्या?
निश्चित रूप से ये मुहिम जारी रहेगी और इसमें आज भी जो लोग पकड़े गए हैं उनका भी रिकॉर्ड देखा जा रहा है। अगर उनके पास पहले से कोई उनके खिलाफ प्रकरण पंजीबद्ध हुए हैं तो इनके खिलाफ एक सौ दस की कार्रवाई भी की जाएगी, जिला बदर की भी कार्रवाई की जाएगी और जो कठोरतम कार्रवाई हो सकती है वो की जाएगी। और किसी भी कीमत पर कस्बा में सट्टा नहीं चलने दिया जाएगा।
khabar madhya pradesh छत्तीसगढ़ के लिए अशोकनगर से सुनील कुशवाहा की रिपोर्ट।